मेरे प्रिय साथियों, अक्सर लोग ये पूछते हैं कि आप जो कोचिंग की बात हमसे करते हैं, आपने वह कोचिंग का जो एक्सपीरियंस है, कोचिंग की जो नॉलेज है, वो आपने कहाँ से पाई है? तो मैंने बहुत सारे साहित्य पढ़ा है, लेकिन मुझे कोचिंग के लिए Bhagavad Gita से अच्छी कोई बुक नहीं लगती। इसीलिए आज हम बात करेंगे कि भगवान श्री कृष्ण से बड़ा कोई Coach नहीं। उन्होंने अर्जुन को विषाद से निकालकर युद्ध के लिए प्रेरित कर दिया। तो एक डीमोटिवेटेड आदमी को, फ्रस्ट्रेटेड आदमी को हाईली मोटिवेट किया, और यही Coach का काम है। आज जो हमारे बिजनेस Coach हैं वो यही करते हैं, आज जो पर्सनल Coach हैं वो यही करते हैं। इसीलिए मैं ऑलवेज कहता हूं, the Bhagavad Gita is a best book for every coach. उसके कुछ उदाहरणों के साथ बात करेंगे। अर्जुन जब निराशाजनक और आत्मसमर्पण की बातें भगवान श्री कृष्ण से कर रहे हैं, उस टाइम अर्जुन कह रहे हैं, एव मुक्तावर्जुन सड़खे रथोपस्थ उपाविशत वृषसरम चापम शोक संग विनमानसः। तो अर्जुन एकदम निराशाजनक और आत्मसमर्पण की बात कर रहे हैं और अपने रथ पर अपने गांडीव को रखकर नीचे बैठ जाते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण उन्हें समझाते हैं और सबसे पहले उन्हें वह ज्ञान देते हैं। कौन सा ज्ञान देते हैं? सबसे पहले ज्ञान देते हैं सांख्य योग का। सांख्य योग हमारे जीवन में सबसे महत्वपूर्ण और अध्याय दो गीता का पूरा उसी पर आधारित है। उसमें जीवन के सभी मूल्यों को और जीवन की सभी समस्याओं के निदानों की विधि बताई गई है। तो भगवान श्री कृष्ण ने जो सबसे अच्छा ज्ञान था अर्जुन को सबसे पहले वह सांख्य योग सुनाया। लेकिन अर्जुन को बात समझ में नहीं आई। अर्जुन ने फिर प्रश्न किए तो उन्होंने फिर अर्जुन को कर्म योग की बात की। अर्जुन ने फिर कर्म योग के बाद भी कहा कि मैं तो कंफ्यूज हूं, कर्म बड़ा है या संन्यास बड़ा है, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। तो फिर उन्होंने ज्ञान कर्म संन्यास योग की बात उनको सुनाई।
फिर भी अर्जुन कंफ्यूज ही रहा तो फिर भगवान श्री कृष्ण ने उनको आत्मसंयम योग की बात सुनाई, फिर उनको ज्ञान विज्ञान योग की बात सुनाई, फिर अक्षर ब्रह्म योग का पूरा ज्ञान दिया, फिर राजविद्या राजगुह योग की पूरी जानकारी अर्जुन को दी। लेकिन अर्जुन बार बार क्रॉस क्वेश्चन करता और भगवान श्री कृष्ण से यही पूछता कि मैं अभी भी दुविधा में हूं, मैं अभी भी उस फ्रस्ट्रेशन से, निराशा से बाहर नहीं आ पा रहा हूं। तो फिर भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें विभूति योग की शिक्षा दी। उसके बाद फिर उन्हें लगा कि इससे भी काम नहीं अर्जुन समझ पा रहे हैं, तो उन्होंने भक्ति योग पूरा सिखाया। उसके बाद क्षेत्र क्षेत्रज्ञ विभाग योग की बात सुनाई, तीनों गुणों की बात की, इसीलिए उसको गुणत्रिय विभाग योग कहते हैं। रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण की बात बनाई कि प्रत्येक व्यक्ति इन तीन गुणों से ही है। तो हमारे आज के वर्तमान के Coach भी यही सब बात करते हैं। उसके बाद उन्होंने जब अर्जुन को पूर्णतः विश्वास नहीं हुआ, उसकी निराशा नहीं खत्म हुई, तो उन्होंने पुरुषोत्तम योग, उसके बाद दैवासुर संपद भाग योग की बात की, उसके बाद श्रद्धात्रय विभाग योग की बात की, और उसके बाद 18वें अध्याय में उन्होंने मोक्ष संन्यास योग की बात की। फिर भी अर्जुन को यह कहा कि अब भी यदि तुम्हें कोई कंफ्यूजन है तो अब तुम स्वयं डिसाइड करो, मैं नहीं करूंगा कि तुम्हें युद्ध करना है या नहीं करना है। और तब अर्जुन सबको समझने के बाद अर्जुन ने कहा कि नहीं, मैं अब युद्ध करूंगा। तो भगवान श्री कृष्ण ने इसीलिए अर्जुन जैसे जो बहुत नंबर वन धनुर्धर थे, उनकी निराशा, उनके आत्मसमर्पण को खत्म करने के लिए पूरी गीता उन्हें सुनाई। इसीलिए वर्तमान समय में यह माना जाता है कि कृष्ण से बड़ा कोई Coach नहीं और कृष्ण से पहले भी कोई ऐसा Coach नहीं जिन्होंने निराशा को उत्साह में, उमंग में, जोश में बदलकर और उसको युद्ध के लिए प्रेरित किया। अतः हमें यहाँ यह बात जरूरी है कि एक आदमी में यदि आज वर्तमान परिप्रेक्ष्य में देखें तो किन चीजों को कम किया जाना आवश्यक है। तो एक Coach कम करता है, सबसे पहले जो व्यक्ति की Anxiety होती है उसको कम करता है, रिड्यूसिंग Anxiety.
और बिजनेस में ऐसा कहा जाता है, the greatest weapon against stress is our ability to choose one thought over another. William James ने यह बात मॉडर्न मैनेजमेंट में कही है कि जब भी हम कभी अपने स्ट्रेस को खत्म करना चाहते हैं तो हमें अपने एक थॉट को छोड़ करके दूसरा थॉट डेवलप करना आवश्यक है। उसके कारण है कि यदि हम अपनी चिंता को जितना सोचेंगे जितना उतनी बढ़ेगी। इसीलिए Anxiety को कम करने के लिए हमें अपने उस थॉट को छोड़कर नए थॉट को पकड़ना आवश्यक है। इसलिए चेंज प्रोसेस लाना बहुत आवश्यक है। उसका कारण है, आज बच्चों में यदि देखें तो पेरेंट्स की चिंता है कि हमारे बच्चों का भविष्य क्या है, युवाओं को Anxiety है कि मेरा कैरियर क्या है, विद्यार्थी को चिंता है कि मेरी परीक्षाओं में कितने मार्क्स आएंगे, उद्यमी को मेरे व्यवसाय का क्या होगा, युवाओं को कि मेरा सफल जीवन बीतेगा नहीं बीतेगा। ये सब वो प्रश्न है जो हर किसी को Anxiety आती है और गीता के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण इन सब का उत्तर हम सब वर्तमान के अर्जुनों को देना चाहते हैं। महाभारत के अर्जुन को एक बार सुनाया, लेकिन ये जो वर्तमान में गीता है हम रोज उसको पढ़कर अपने प्रश्नों के उत्तर पा सकते हैं। अर्जुन की Anxiety थी कि मैं युद्ध में अपने नाते रिश्तेदारों को क्यों मारूं और मेरे मरने के बाद मुझे क्या मिलेगा। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन में Anxiety को खत्म करने के लिए दो काम किए। उनकी बॉडी सेंसेशन से थॉट मैनेजमेंट में उनको बदलने का प्रयास किया, जिसमें वो सफल हुए। अब दूसरी बात जो एक अच्छे Coach को अपने कोची को सिखानी होती है वह होती है अंडरस्टैंडिंग या underestimating the coping strategies and exaggerating the threat. तो जो हम अपनी महत्वाकांक्षाओं को या चैलेंजेस को बड़ा और अपनी क्षमताओं को छोटा करके नापते हैं, उनका आकलन कम करते हैं कि मेरी कैपेबिलिटी, मेरी कैपेसिटी, मेरी कॉम्पिटेंसी लो है और मेरी प्रॉब्लम बहुत बड़ी है। आज मॉडर्न मैनेजमेंट के लोग ये कहते हैं, you do not have to control your thought, you just have to stop letting them control you. ये Dan Millman का कहना है कि आप अपने थॉट को कंट्रोल करने में असमर्थ होते हैं और आपको उनको कंट्रोल करना भी नहीं है। आपको करना क्या है कि आपको अपने थॉट को जाने देना है और उस जाने देने की प्रक्रिया को नियंत्रित करना है कि एक के बाद दूसरा विचार आता है आता है, जाने दीजिए। और जब आप जितने विचारों को छोड़ते जाएंगे तो आपके मन में एकाग्रता, आपका फोकस होगा और जब फोकस होगा तो आप अपने काम को बेहतर कर पाएंगे। इसलिए underestimating the coping strategies and exaggerating the threat से बाहर निकलने के लिए हमें अपनी मानवीय क्षमताओं को जो भगवान ने असीमितता में हमें दी हैं, उनको विकसित करना और उनका समय पर प्रयोग करना गीता सिखाती है। और गीता किसने सुनाई है? वो भगवान श्री कृष्ण ने। इसीलिए गीता बेस्ट बुक है फॉर एवरी Coach. दूसरी बात, क्योंकि हमारा आत्मविश्वास बार बार हिलता है, हमको लगता है कि मेरी समस्या बहुत बड़ी है और मेरी कैपेबिलिटीज या मेरी कॉम्पिटेंसीज बहुत कम है, मैं इस कार्य को नहीं कर पाऊंगा, बार बार हम कंफ्यूजन की स्थिति में जाते हैं। तो हमें अपने आत्मविश्वास को जगाने के लिए गीता पढ़ना आवश्यक है और गीता ही हमें अपनी क्षमताओं को दक्षताओं में बदलने का प्रयास कर उन्हें अपने चैलेंजेस के सामने डट कर खड़ा होने के लिए हमें प्रेरित करती है। और कृष्ण ने भी यहाँ अर्जुन को उसकी क्षमता और स्वधर्म का ही ज्ञान, वो जितने भी मैंने योग की बात की थी, कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, संन्यास योग, जितने भी योग थे उन सब योगों को बताने के पीछे कारण यही था कि आप अपनी कॉम्पिटेंसीज को डेवलप कीजिए। तीसरी बात करते हैं, put reality in your face, कि आप वास्तविकता का अपने जीवन में चेहरे पर भाव रखिए। इसके लिए Philip K. Dick ने एक बहुत अच्छा कोट बोला है, Reality is that which when you stop believing in it do not go away. जब आपको लगता है कि मैं इस काम को नहीं छोड़ूंगा जब तक कर नहीं लूंगा, इसीलिए आपको मैं एक एग्जाम्पल से समझाना चाहता हूं कि आप अपने फिक्शन का एंजॉय कीजिए। आपने देखा होगा जितनी भी गाड़ियां आज सड़क पर तेज दौड़ती हैं, वो रबर का टायर और रोड का कनेक्शन जो फ्रिक्शन है उसको दोनों एंजॉय करते हैं तब गाड़ी स्पीड से दौड़ती है। तो हमें क्या सीखना है? हमें सीखना है learn to ride new road to acceptance every time.
कि हमें जीवन में जो भी जैसे भी है उसको उसी यथारूप में एक्सेप्ट करना है और अपनी कॉम्पिटेंसीज को डेवलप करना है। यह एक अच्छा coach कराता है। चौथा काम coach क्या कराता है, जो गीता हमें मदद करती है, वह shifting focus to purpose from current problem. जो आपकी वर्तमान की समस्या उससे हटा करके जो आपके जीवन का पर्पज है, जो आपके जीवन का उद्देश्य है, उस पर आप अपने फोकस को शिफ्ट कर लीजिए। इसके लिए अंग्रेजी में एक Roy T. Bennett ने बहुत अच्छी कोट लिखा है, what you say focused on will grow. जो आप कहते हैं यदि आप उस पर फोकस करें तो वह आप अपने आप में पैदा कर लेते हैं। इसीलिए हमें वर्तमान की समस्याओं से ध्यान हटाकर अपने उद्देश्य पर लगाना है। और वह कब लगेगा? जब हम अपने जीवन में बिग वाई को, कि मैं ये क्यों कर रहा हूं, बिग वाई का उत्तर जिस दिन आप सोचने लगेंगे कि मेरे इस करने से क्या फर्क पड़ेगा, इसलिए मैं इस काम को क्यों कर रहा हूं, तो बार बार जितनी बार why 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 analysis आप अपनी problem का करेंगे तो मैं दावा देता हूं कि पांचवी बार या छठवीं बार जाते हुए आपके पास साथ आपकी समस्या का सॉल्यूशन स्वयं आपके दिमाग से पैदा हो जाएगा। इसीलिए वाई वाई कल्चर, या कुछ लोग इसको सोसो कल्चर बोलते हैं, यह डेवलप करना एक coach का काम है। पांचवा coach हमारे जीवन में क्या काम करता है? नोइंग what responsibility is. वह हमें यह आभास कराता है कि आपका उत्तरदायित्व क्या है। और गीता क्या कहती है? What is your स्वधर्म, कि तुम्हारा स्वधर्म क्या है। आज के जो मॉडर्न मैनेजमेंट गुरुज हैं वो क्या गीता से पढ़कर क्या बोलने लगे हैं? The reason people blame things on previous generation is that there's only one another choice. ये Doug Larson ने ये सेंटेंस बोला है। तो वह हमेशा अपने जीवन में जो बिगर पर्पज ऑफ लाइफ है उस पर फोकस करते हैं, ना कि सेल्फिश होने के। और यदि आपको सेल्फिशनेस को छोड़ना है तो सदैव स्वधर्म का पालन करना होगा। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बार बार स्वधर्म की याद दिलाने की कोशिश की है और उन्होंने हर बार यही कहा है कि अर्जुन तुम अपने स्वधर्म को समझो और यदि तुम अपने स्वधर्म का पालन करोगे तो आप अपने जीवन में सदैव अच्छा काम करोगे। तो यहां आप गीता के जो दूसरा अध्याय है उससे जो सांख्य योग है, जो गीता का सबसे महत्वपूर्ण अध्याय माना जाता है, उससे हम कोचिंग में कैसे मदद लेते हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले गीता के दूसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक, न असतः विद्यते भाव है न अभाव विद्यते सतः, उभयो अपि द्रष्ट अंत तू अनन्यो तत्वदर्शिभ है। इसका तात्पर्य यह है कि जो असत वस्तु है उसकी सत्ता तो होती नहीं और सत्य का कभी अभाव नहीं होता। आज हम वर्तमान में इसका उल्टा देख रहे हैं कि हम असत्य को सत्य मानने लगे हैं और असत्य से अपनी सफलता पाना चाहते हैं। इसलिए जीवन में कंफ्यूजन है, इसलिए जीवन में हमारे में फ्रस्ट्रेशन है, इसीलिए हम सदैव स्ट्रेस में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, हमारी Anxiety बढ़ी रहती है। तो यहाँ हमें यह बताने का प्रयास किया जा रहा है कि जो असत वस्तु है उसकी सत्ता कभी नहीं रहती है और सत्य का कभी अभाव नहीं होता है। तत्वज्ञानी पुरुषों द्वारा इसे देखा जाता है। The unreal does not exist and the real always exist. इसके आगे दूसरी बात जो सत्रहवां श्लोक है उसमें और भी स्पष्ट समझाने की कोशिश किया। अविनाशि तु ततः विद्धि येन सर्वम इदं ततम विनाशम अव्ययस्य अस्य न कश्चित् कृतम अहर्ते। यहां कहने की बात करते हैं कि जो नाश रहित तो तू उसको जान, उसको समझ, जो संपूर्ण जगत में दृश्य वर्ग व्याप्त है, जो माया से ये संसार चल रहा है, जो वास्तविकता नहीं है, उसको समझिए। यह अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है, अर्थात जो रियलिटी है उसको कोई खत्म नहीं कर सकता। हम अपने जीवन में रियलिटी से क्यों भागते हैं? और यदि हम रियलिटी को छोड़कर अनरियलिटी के पीछे भागेंगे तो हम कभी अपने जीवन में सफल नहीं हो सकते। He who is completely indestructibly present everywhere in the universe and is imperishable, regard him as God Arjuna. तो तुम उसको भगवान का स्वरूप मानो और उस पर आप कोई क्वेश्चन पैदा मत करो। इसको एक और आगे समझाने की अठारहवें श्लोक में बात की है। अंतवंत है इमे देहा नित्यस्य उक्ता शरीरण अनाशिन अप्रमेयस्य तस्मात् युद्धस्व भरत। यहाँ कह रहे हैं कि इस नाश रहित अप्रमेय नित्य स्वरूप जीवात्मा के ये सब शरीर नाशवान कहे गए हैं, इसलिए हे भरतवर्षी अर्जुन, तू युद्ध कर, इससे डर मत। तो हमें ये बार बार समझाने की कोशिश की जा रही है और हम उन चीजों से अपने आप को अलग हटता हुआ देखने की कोशिश करते हैं। इसीलिए आगे ये जो पहला अध्याय है हमारा, नो योर ट्रू सेल्फ, हमें अपने जीवन में what we are, what is the purpose of life, उसको जानना जरूरी है। और गीता हमें दूसरा क्या समझाने की इसमें कोशिश कर रही है, follow your purpose in life, कि हम उसको जीवन में फॉलो भी करें, खाली उसको अपने तक सोचे नहीं, समझे नहीं। यहाँ क्या कहते हैं, स्वधर्मम अपि च अवेक्ष्य न विकम्पितुम अहिर्षि धर्मयात ही युद्धात श्रेय अन्यत क्षत्रियस्य न विद्यते। तो यहाँ कह रहे हैं कि आप अपने धर्म को देखकर भी तू भय करने योग्य नहीं है। जो तुम्हारा स्वधर्म है, तुम क्षत्रिय हो, और क्षत्रिय का तो काम यह है कि जिस जो सबके भय को दूर करे, और तुम खुद भय में जा रहे हो, अर्थात तुम्हें भय नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्मयुक्त युद्ध से बढ़कर कोई कल्याणकारी कर्तव्य हो ही नहीं सकता। तो जो क्षत्रिय का स्वधर्म है वह करना है। और जब हम एक कॉर्पोरेट में काम करते हैं, एज एन एम्प्लॉय मेरा क्या धर्म है, एज एन स्टूडेंट मेरा क्या स्वधर्म है, एज एन बिजनेसमैन मेरा क्या स्वधर्म है, एज ए डॉक्टर मेरा क्या स्वधर्म है, उसके बिगर पर्पज को हमें सदैव लाइफ में ध्यान रखना है। इसी का अगला जो बत्तीसवां श्लोक है उसमें और बात को स्पष्ट किया गया है, और वो यहाँ भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, यदर्च्छाय च उपपन्नम स्वर्गद्वारम अपाव्रतम सुखिनः क्षत्रियः पार्थ लभन्ते युद्धम ईदृश्यम। तो यहां कह रहे हैं कि हे पार्थ, अपने आप प्राप्त हुए और खुले हुए स्वर्ग के द्वार रूप इस प्रकार युद्ध के भगवान भाग्यवान क्षत्रिय लोग ही पाते हैं। अर्थात जो तुम्हें स्वकर स्वधर्म पूरा करने का अपॉर्चुनिटी मिली है, यूज दिस अपॉर्चुनिटी। होता क्या है कि हम अपने बहुत बार अपॉर्चुनिटीज को मिस कर देते हैं।
इसीलिए यहाँ बार-बार आज के जो हम अर्जुन हैं, जो कॉरपोरेट के अर्जुन हैं, उनको Coach रूपी कृष्ण ये समझाने के गीता से माध्यम से हमें बता रहे हैं कि don't miss the opportunity, create the opportunity. और जितनी आप अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे उतना आप सक्सेस की ओर बढ़ेंगे। इसीलिए तैंतीसवें में इसको और साफ कहा गया है, अथ चेत त्वम इमं धर्मं धर्मयं षड्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्म कीर्तिमं च हित्वा पापम अवाप्यसि। तो यहां कह रहे हैं कि किंतु यदि तू इस धर्मयुक्त युद्ध को नहीं करेगा तो स्वधर्म और कीर्ति को खोकर पाप को प्राप्त होगा। तो जो हम अपने जीवन में ये काम करते हैं, यदि हम अपने स्वधर्म का पालन नहीं करते हैं तो हम अपने आप ही अपनी परफॉर्मेंस को खराब करते हैं, अपनी अपकीर्ति कराते हैं और हम गलत लोगों के भेंट चढ़ जाते हैं। इसलिए सदैव अपनी जिंदगी में गीता से हमें समझना है, follow your purpose in life, what is the purpose of my life. इसके लिए आगे एक बात और गई गई है, उसे तीसरे नंबर पॉइंट में समझते हैं, टेक एक्शन। खाली इतना कह देने से काम नहीं होगा, उसके लिए हमें एक्शन भी लेना पड़ेगा। अब एक्शन की बात यहाँ बहुत स्पष्ट रूप से कही गई है और वह कहा गया है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतु भूर्मा ते संगोत सविक अकर्मण्य। तो यहां साफ-साफ कह रहे हैं कि तेरा कर्म करने का ही अधिकार है, उसके फलों में कभी मत उलझ। इसको लोगों ने बहुत मिसयूज किया। लोग कह रहे हैं कि कर्म मत कर, वो कहते हैं कि कर्म तो कर, फल क्या दूंगा, यह मेरा काम है। मैं यह उदाहरण आपको बहुत बार कॉरपोरेट में या पर्सनल जीवन में भी देने की कोशिश करता हूं कि आप जब कर्म करेंगे तो आप ये सपोज आप विद्यार्थी हैं और आप गोल्ड मेडलिस्ट बनना चाहते हैं तो अच्छा पढ़ेंगे तभी गोल्ड मेडलिस्ट बन पाएंगे। कॉरपोरेट में यदि आप फार एक्सीड एक्सपेक्टेशन पाना चाहते हैं तो तभी होंगे जब आप काम करेंगे। इसका उदाहरण मैं सरदार भगत सिंह से भी देना चाहता हूं। भगत सिंह के रहते हुए भारत को आजादी नहीं मिली, लेकिन भगत सिंह ने जो एक्शन लिया, अपने जीवन में फांसी को स्वीकार किया, वह आज स्वतंत्र भारत के महान शहीदों में सर्वप्रथम स्थान पर गिने जाते हैं। उसका कारण यह है कि उन्होंने अपने कर्म को पूरा किया। कर्म करने में उनकी आसक्ति नहीं थी कि इसके बाद आजादी कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, मैं अपना कर्म करूं। तो जितने भी हम आज के किसी भी क्षेत्र के अर्जुन हैं, हम चाहे कॉरपोरेट के हैं, प्रोफेशन के हैं, बिजनेस के हैं, हम अपना काम ईमानदारी से करें, अपने इथिक्स को, अपने वैल्यू सिस्टम को स्ट्रांग बनाएं। उसका फल ईश्वर कब देगा, किस रूप में देगा, कितना देगा, उसके लिए हमें चिंता नहीं करनी है। यह गीता हमें स्पष्ट रूप से समझाती है। इसके अतिरिक्त जो अगली बात उन्होंने कहा है वह और भी इस बात को स्पष्ट करती है, जिससे हमारी कोच और कोची के रिलेशनशिप को मजबूती मिलती है। वह है योगस्थ कुरु कर्माणि संगयक्तयक्त्वा धनंजय सिद्धय सिद्धयो समभूत्वा समत्वम योग उच्यते। कि हे धनंजय, हे अर्जुन, तू आसक्ति को त्याग तथा सिद्धि और असिद्धि में समान बुद्धि वाला होकर, मतलब कर्म करने या ना करने में दोनों में समानता, बुद्धि योग में स्थित होकर अपने कर्तत्व को, अपने कर्मों को कर, समत्व है। जो भी तू कर्म करेगा उसके पूर्ण होने और न होने में तथा उसके फल के समभाव में रहने का नाम समत्व है। इसीलिए तुम समत्व से काम करो। और यह जो समत्व है, यही समत्व योग जीवन में हमें सफलता दिलाता है। तो हम कभी उसके कार्य की सिद्धि और असिद्धि में नहीं पड़े, अपनी प्रोसेस को। यहाँ एक बात जो आज मॉडर्न मैनेजमेंट है उसमें एक और समझने की है कि हम रिजल्ट ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन से प्रोसेस ओरिएंटेशन में जाना है। यह हमें गीता हमें प्रोसेस ओरिएंटेशन की ओर बढ़ाती है, ना कि हमें प्रेरित करती है कि हम रिजल्ट ओरिएंटेशन में फंसे। लेकिन आज वर्तमान में देखने में उल्टा हो रहा है कि लोग पहले रिजल्ट की बात करते हैं, प्रोसेस कंप्लीट नहीं करते हैं। और जब हम प्रोसेस ही कंप्लीट नहीं करेंगे तो जीवन में सक्सेस की कंसिस्टेंसी नहीं रहेगी। यदि सक्सेस की कंसिस्टेंसी चाहिए तो आपको उसमें मेहनत कर आपको आगे बढ़ना होगा। इसके बाद करते हैं हम बिल्ड एक्सपीरियंसेस। जो आप कर्म करना चाहते हैं उसको एक्सपीरियंस करिए, बिना एक्सपीरियंस के कुछ नहीं होता है। उसके लिए गीता के इसी अध्याय के उनतालीसवें और चालीसवें श्लोक में स्पष्ट है, साफ-साफ लिखा गया है।
यहाँ उनतालीसवें श्लोक में क्या लिखते हैं? एषा ते अभिहिता संख्ये बुद्धि योगे तु इमाम शृणु बुद्धया युक्त यया पार्थ कर्म बंधनम प्रिया हयसी। हे पार्थ, यह बुद्धि तेरे लिए ज्ञान योग के विषय में कही गई और अब तू इसको कर्म योग के, जो हमारा तीसरा अध्याय है गीता का, उसमें इसको विस्तार से समझाया गया है। और जिस बुद्धि से युक्त हुआ तू कर्मों के बंधन को भली भांति त्याग देगा, अर्थात सर्वथा के लिए नष्ट कर देगा, तो फिर तुम अपने जो बिगर पर्पज ऑफ लाइफ है उसको अचीव कर पाओगे और यह एक्सपीरियंस जीवन भर आपके काम आएगा। तो यह अभ्यास से हमें एक्सपीरियंस बिल्ड करने के लिए बात करती है कि हम अपने कर्म योग को आगे ले आए, और यदि हम अपना कर्म लो कर्म योग आगे लाते हैं तो उसी से हमें इन चीजों की जो एक्सपीरियंस है वो काउंट होता है और हमें आत्मविश्वास की वृद्धि होती है। आगे क्या कहा है? न ईह अभिक्रमानाश अस्ति प्रियत्यवाय न विद्यते स्वल्पम अपि अस्य धर्मस्य त्रायते महत भयात्। इस कर्म योग के आरंभ में अर्थात बीज का नाश नहीं है, उल्टा फलस्वरूप दोष भी नहीं है, बल्कि इस कर्म योग के रूप कर्म रोग रूप धर्म में थोड़ा सा भी साधन जन्म मृत्यु रूप महान भय से रक्षा कर देता है। अर्थात जो जीवन का बीज है, जो जीवन का हमारा क्रम है, वह हमें आगे बढ़ने में मदद करता है और हम उस बीज के भरोसे, तो जो डिस्ट्रक्शन है, जो हमारा पर्पज ऑफ लाइफ है, वो सेफ होता चला जाता है और उसका हमें कोई भय नहीं होना चाहिए। ये भय से हमारी रक्षा कर देता है। इसीलिए हमें इन चीजों को बहुत महान बनाने के लिए जो एग्जाम्पल्स जीवन के शरीर के साथ, ज्ञान के साथ, विज्ञान के साथ गीता में दिए हैं और कहीं नहीं मिलेंगे। आइए जो पांचवा एक Coach कोची का रिलेशनशिप है जो हमें अपने जीवन में डेवलप करना होता है उस पर बात करते हैं, वो है मेडिटेट। <clears throat> कि हम अपने जीवन में मेडिटेशन को अर्थात ध्यान को कुछ जगह दें। और वह कब संभव है? वह तब संभव है कि जब हम इन चीजों को अपने जीवन में समर्पित करते हुए और उन चीजों को आगे अपने जीवन में बढ़ाते रहें। यहाँ गीता में बहुत अच्छा कहा गया है, दुखेशु अनु दिग्ध्वनमनः सुखेशु विगत स्पृह वीतराग भय क्रोध स्थित धी मुनि उच्यते। दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, मतलब जिसको सुख और दुख में कोई अंतर नहीं होता, जो सुख के मिलने पर खुश नहीं होता, दुख के आने पर दुखी नहीं होता, वह सर्वथा निस्पृह है। अर्थात जिसके राग, राग मीन्स अनुराग हो या दूसरा कोई राग हो, किसी चीज का लालच ना हो, किसी चीज का भय ना हो, और क्रोध, ये सब नष्ट हो जाते हैं। और जिनके नष्ट हो जाते हैं वह सब मुनि स्थिर बुद्धि वाले कहे जाते हैं। तो यदि हमें अपने जीवन में ध्यान योग को समझना है तो सुख दुख में एक सा भाव रखना है, भय को दूर करना है, क्रोध को नियंत्रण करना है, और यह अभ्यास से बहुत बार प्राप्त होता है। इसके आगे एक बात और कही है जो मेडिटेशन को अपने जीवन में उतारने के लिए, ध्यान की अवस्था में जाने के लिए, और ध्यान हमें फोकस करता है। जितना हम ध्यान की अवस्था में जाएंगे उतने हम अपने जो पर्पज ऑफ लाइफ है उसको फोकस करते हैं, जो हमारा बिगर पर्पज ऑफ लाइफ है उसको फोकस करता है। यहाँ जो सत्तावनवा श्लोक है इसमें और बात गजब तरीके से कही गई है, यह सर्वस्त्र अनाविस्नेह तत् तत् प्राप्य शुभाशुभम न अभिनंदति न दृष्टे तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठता। तो जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ, उस शुभ या अशुभ वस्तु को प्राप्त होकर न तो प्रसन्न होता है, न को मन में कोई द्वेष होता है, न जलन होती है, न कपट होता है, न दुख होता है, न ईर्ष्या आती है, न कोई कंपटीशन होता है। वह स्थिर बुद्धि की पहचान है। आज हम अपने जीवन को बर्बाद करते हैं। मैं इसके कुछ उदाहरण दे करके समझाने की कोशिश करूंगा, और फिर ये जो Coach कोची का रिलेशन है, बचपन में जब हम अपने बच्चे से ये कह देते हैं कि तुम्हारे नंबर उससे कम क्यों, तो यह है हमारे जीवन में एक कंपैरिजन हमेशा।
द्वेष की भावना, जलन की भावना, प्रतिस्पर्धा की भावना पैदा करता है। तो जो लोग इसको सकारात्मक रूप से लेते हैं वह तो अपने आप में सकारात्मक ऊर्जा के साथ आगे बढ़ जाते हैं, और जो इसको नकारात्मक रूप से लेते हैं वह इसमें खामियां ढूंढकर फंस जाते हैं और अपने लाइफ में उनमें स्ट्रेस, डिस्प्लेजर, अनप्लीजेंट कुछ ना कुछ पैदा करने लगते हैं। दूसरी बात, मैं यहाँ एक बात और भी कहना चाहता हूँ कि जो लोग हाईली कॉम्पिटिटिव होते हैं वह कभी भी अपने जीवन में शांत स्वभाव में कोई काम नहीं करते। उनकी भूख, कभी पेट की भूख तो शांत हो जाती है, लेकिन बुद्धि की भूख, मन की भूख कभी अशांत नहीं, सदैव अशांत रहती है, कभी शांत नहीं होती। इसीलिए गीता हमें सदैव जीवन के उन तर्कों को उकेर कर बाहर लाने के लिए एक कोच की तरह समझाने का पूर्णतः है जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के माध्यम से हमारे लिए पैदा किया है, वह गीता में बिखरा पड़ा है। आज जो हमने कोशिश की है वो गीता के अध्याय दो से समझने की कोशिश की है। बाकी गीता की कोई भी एक लाइन यदि जीवन में आप अपने में उतार लें तो हमारा जीवन सफल होता है। तो जो आज का विषय है कि Gita is the best book for every coach. मैंने अपनी जितनी कोचिंग की स्किल डेवलप की है उसमें गीता का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। मैं जब भी एज ए बिजनेस Coach लोगों के साथ बात करता हूँ तो गीता के एग्जाम्पल देता हूँ, गीता के श्लोकों के द्वारा बात करता हूँ, समझाने का प्रयास करता हूँ और लोग समझते हैं। वर्तमान में एक बात बहुत अच्छी हो गई है कि लोग गीता के महत्व को समझने लगे हैं और हम जैसे लोग जगह-जगह गीता के माध्यम से लोगों को समझाने में सफल भी हो रहे हैं। आज इतना ही। आपको यदि अपने जीवन की किसी समस्या का निदान गीता से चाहिए तो आप हमें लिखिए, हम श्लोक के साथ आपको समझाने का पूर्ण प्रयास करेंगे। और यदि आपको गीता को अपने लोगों को एज ए Coach के माध्यम से।